सब्सक्राइब कीजिए Pigeon Masti चैनल को और पास में बने बेल आइकन को दबाएं, जिससे कि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। सो यो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो आप लोग। सो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं top five Indian high flying pigeons के बारे में कि कौन सा कबूतर सबसे नंबर वन पे आता है, कौन से कबूतर कितना अच्छा उड़ता है, ठीक है। क्योंकि गाइस आप में से कुछ लोगों का कमेंट्स होता है कि भाई हमें ब्रीड के बारे में नहीं पता चलता, सबसे ज़्यादा कौन सा कबूतर उड़ता है आपके हिसाब से, वो आप हमें बताओ। तो मैंने सोचा गाइस इसके ऊपर एक वीडियो बनाना चाहिए जिससे कि आपकी जो है थोड़ी नॉलेज बढ़े। सो गाइस यही सोच के मैंने ये वीडियो बनाया है और मैं आपको पहले ही बता दूं गाइस, ये जो मैं रैंक वाइज कबूतर आपके सामने रखूंगा कि ये कबूतर भाई नंबर वन पे है, ये टू पे है, ये थ्री पे है, ये गाइस मतलब कोई ऐसा फिक्स वो नहीं है, ये मेरा खुद का सिलेक्शन है, मैंने खुद का रैंक वाइज कबूतर को रखा है, ठीक है। तो ऐसा मत सोचना कि भाई मैंने ऐसा बोल दिया है तो ये बिल्कुल फिक्स हो गया, ऐसा कुछ नहीं है भाई, मेरा ऐसा मानना है, ठीक है। और गाइस थोड़ा बाहर से नॉलेज मैंने लिया है और इसमें मेरा भी जो पर्सनल एक्सपीरियंस है वह भी लिया है। इस पे से एक आध कबूतर ऐसे भी मैं बताऊंगा जिसका जो मैंने कभी उड़ाए नहीं है, उसके बाद भी मैंने रखा है, क्योंकि गाइस बहुत सारे कबूतर के बारे में मतलब मेरे को ऐसा ज़रूरी नहीं होता ये चीज़ कि आप खुद रखो तभी नॉलेज आए। जैसे आपके कुछ करीबी कबूतर का शौक़ किए हैं या कोई दोस्त कबूतर का शौक़ किया है तो वहाँ से भी आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हो, उन लोग की भी पर्सनल एक्सपीरियंस क्या है, वो कबूतर कैसा उड़ता है उससे आप पूछ सकते हो। सो गाइस मतलब सब कुछ मिला जुला के इसमें मेरे भी बहुत सारे एक्सपीरियंस है, जो कबूतर मैंने उड़ाए हैं उनके बारे में भी बहुत कुछ बताया है, ठीक है। तो गाइस मतलब सब मिला जुला के मेरा ये कहने का मतलब है कि इस वीडियो में मैं आपको जितना भी कबूतर दिखाऊंगा रैंक वाइज, वो मेरा खुद का ऐसा मानना है कि ये कबूतर नंबर वन पे होना चाहिए, ये कबूतर ज़्यादा उड़ सकता है, ठीक है। और गाइस भाई कौन सा कबूतर ज़्यादा उड़ेगा ऐसा कोई वो नहीं है कि मैंने ये ब्रीड के बारे में बोल दिया कि ये ब्रीड सबसे ज़्यादा उड़ेगी तो आप जो है वही ब्रीड के पीछे पड़ जाओ और वही ब्रीड लेने के लिए, क्योंकि भाई देखो कबूतर उड़ाना जो है, जिसने कबूतर रखा है वही उड़ा सकता है, ठीक है। कबूतर उड़ाने वाला होना चाहिए, चाहे कोई भी ब्रीड का हो कबूतर, अगर वो चाहे कितनी भी अच्छी ब्रीड है, लेकिन गाइस अगर उड़ाने वाले के पास एक्सपीरियंस नहीं है, नॉलेज नहीं है, तो जितना अच्छा कबूतर का रिजल्ट आना चाहिए, जितना वो कबूतर डिज़र्व करता है उड़ना, डेफिनेटली मैं आपको बोल रहा हूँ कबूतर उतना नहीं उड़ पाएगा, ठीक है। तो सबसे ज़रूरी चीज़ ये भी होता है कि आपको कबूतर उड़ाना है तो आपको उसके बारे में भी नॉलेज होना चाहिए। सो गाइस बिना कोई देरी किए आपको जो भी है कि मेरा क्या मानना है कि कौन सा कबूतर कितने रैंक पे आता है वो आपको बताएंगे, और टॉप फाइव कबूतर आपको आज की वीडियो में पता चलने वाले हैं। सो गाइस यहाँ पे मैंने पाँचवें नंबर पे रखा है भाई कासनी कबूतर को, क्योंकि मेरे पास गाइस कासनी कबूतर है भी, एक लाल कासनी भी है और ऐसा कासनी भी है, ठीक है, जो मेरे घर का ही पट्टा है। और गाइस मैंने उड़ा के भी उन दोनों को देखा है, तो मेरे पास खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस है, आप लोग को भी मैंने उनकी उड़ान की वीडियो का शौक कराया है। तो उस हिसाब से गाइस मेरे पास इसका एक्सपीरियंस है कि भाई कासनी कबूतर किस तरीके से उड़ते हैं। तो भाई ये पाँचवें नंबर की पोजीशन को डिज़र्व करता है ये कबूतर, ठीक है। मेरा ऐसा मानना है, मैं आपको फिर से बोल दूं, फिर भाई आप लोग कमेंट्स में ऐसा मत बोलना कि भाई नहीं इसके जगह ये कबूतर होना चाहिए, हमारे पास ये कबूतर ज़्यादा उड़ता है, ठीक है गाइस। ये सब कुछ मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको बता रहा हूँ कि पाँचवें नंबर पे कासनी कबूतर आता है, ठीक है। सो गाइस चौथे नंबर पे आता है भाई जीरे कबूतर, जो कि मेरे पास है भी, लेकिन हाँ मेरे पास भाई जीरे कबूतर का मतलब मैं आपको झूठ गाइस कुछ भी नहीं बोलूँगा, जो है सब कुछ सच बता दूंगा कि गाइस मैं खुद भाई जीरे कबूतर को ज़्यादा नहीं उड़ाया हूँ, ठीक है। मेरे पास क्योंकि देखो आपको पता होगा एक ही मेरे पास जीरा कबूतर है इस समय पे, तो उसका मतलब मैं उतना उड़ाया नहीं हूँ, बहुत ही कम उड़ाया हूँ उसको, ठीक है। उसके गाइस जो बच्चे होंगे उसको उड़ाया जाएगा और उसको उसका शौक़ भी आप लोगों को कराया जाएगा, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हाँ गाइस मैंने जीरे कबूतर को देखा है बहुत सारे जगह पे, इनका परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। बहुत सारे टूर्नामेंट में जो मेरे जान पहचान वाले हैं उन लोग भी उड़ाए हैं, तो मतलब जो उनका पर्चा आता है गाइस वो भी मैं देखता हूँ कि मतलब जो जीरे कबूतर हैं उन लोगों का परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहता है। तो भाई जीरे कबूतर जो हैं वो चौथे नंबर के पोजीशन को डिज़र्व करते हैं, तो इसीलिए मैंने बहुत ज़्यादा सोच समझ के जीरे कबूतर को चार नंबर पे रखा है, ठीक है। सो गाइस चार नंबर पे भाई हमारे ये जीरे कबूतर आ जाते हैं, इसमें अलग अलग जीरे आते हैं, ठीक है, लाल जीरे भी आते हैं, मतलब जितने भी टाइप के जीरे आते हैं वो सब मैं बता रहा हूँ। अगर भाई क्रॉस करा के इधर उधर करके खिचड़ी बना दिया है, मैं वो सब ब्रीड्स की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ प्योर ब्रीड्स की। तो भाई जीरे कबूतर बिल्कुल फोर्थ पोजीशन को डिज़र्व करता है। सो गाइस अब जो है बताते हैं आपको कि थर्ड नंबर पे कौन होता है, क्योंकि भाई टॉप थ्री कबूतर जानने की बहुत ज़्यादा जल्दी आप लोगों को मची होगी, तो बिना कोई देरी किए तीसरे नंबर पे कौन है उसको भी बता देते हैं। कौन है मतलब मैं मेरे को क्या लगता है कि तीसरे नंबर पे कौन सा कबूतर आता है वो बता देते हैं। सो गाइस तीसरे नंबर पे आते हैं शाहजनपुरी कबूतर। आप जो देख रहे हो गाइस स्क्रीन पे, इन्हें कहा जाता है शाहजनपुरी। ध्यान से सुनना, सारनपुरी नहीं शाहजनपुरी, ठीक है गाइस। शाहजनपुरी कबूतर आते हैं तीसरे नंबर पे। हाई फ्लाइंग के मामले में, ज़्यादा टाइम उड़ने के मामले में मेरे को ऐसा लगता है गाइस इस कबूतर का भी मेरे पास कोई उतना एक्सपीरियंस नहीं है, मैंने उतना उड़ा के नहीं देखा है, ठीक है। लेकिन गाइस मेरा मन है इस कबूतर को भी लाने का, तो जल्द ही ट्राई करेंगे कि अपने छत पे जो है साजन कब साजनपुरी कबूतर को भी लाया जाए। तो आप लोग कमेंट्स में ज़रूर बताना ये कबूतर को हमें लाना चाहिए कि नहीं, ठीक है। वैसा हम लोग कोशिश करेंगे कि भाई प्योर साजनपुरी कबूतर मिल जाए तो काफ़ी मज़ा आ जाएगा, ठीक है। तो गाइस तीसरे नंबर पे यही कबूतर डिज़र्व करता है शाहजनपुरी। बॉडी स्ट्रक्चर भी ठीक ठाक होती है, ज़्यादा वेट भी नहीं होता जितना होना चाहिए होता है। बॉडी स्ट्रक्चर ज़्यादा बड़ी भी नहीं होती, छोटी भी नहीं होती, मतलब जैसा होना चाहिए वो होता है। इसीलिए गाइस बहुत ज़्यादा सोच समझ के मैं इस कबूतर को जो है तीसरे नंबर पे रखा हूँ, ठीक है। और गाइस दिखने में भी भाई काफ़ी बढ़िया दिखते हैं ये कबूतर जो है साजनपुरी। इसमें जो है थोड़े और ज़्यादा काले कबूतर भी आते हैं साजनपुरी में, ठीक है, जिन्हें गाइस मैं कुछ लोग कोयल भी बोलते हैं, कोयल साजनपुरी, मतलब अलग अलग जगह पे अलग अलग नाम होते हैं। तो भाई ये है एक प्योर साजनपुरी कबूतर जो मैंने आपको दिखाया है इस समय स्क्रीन पे। तो ये भाई तीसरे नंबर पे आता है। तो गाइस अब ज़्यादा देरी नहीं करते, अब आपको दूसरे नंबर पे मैंने किसको रखा है वो दिखाते हैं। सो यस गाइस, दूसरे नंबर पे मैंने रखा है भाई रामपुरी कबूतर को। मुझे पता है आप लोग सोच रहे होगे भाई रामपुरी कबूतर को आपको पहले नंबर पे रखना चाहिए था, क्योंकि भाई ये कबूतर सबसे बेस्ट है। क्योंकि गाइस मैंने मतलब मैं भी जो है ऐसा नहीं कि वीडियो बनाता हूँ तो किसी और की वीडियो नहीं देखता, मैंने भी बहुत पहले जो है बहुत सारी वीडियो देख रखा है, अभी भी कभी-कभी देखता हूँ, ठीक है। तो गाइस बहुत सारे लोगों का मानना ये है कि रामपुरी कबूतर सबसे बेस्ट है, ठीक है। लेकिन गाइस मैंने आपको जैसे कि शुरुआत में ही बता दिया है, इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ मेरे ओपिनियन है, मेरे को जो सही लगता है उस तरीके से मैंने इनको रैंक दिया हुआ है। और गाइस रामपुरी कबूतर को जो है मैंने दूसरे नंबर पे रखने का रीज़न ये है, नो डाउट कबूतर काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दिखता भी है, इसकी जो ब्यूटी है तो भाई क्या ही कहने, और जो गाइस उड़ान है उसमें भी भाई कोई मुकाबला नहीं, ठीक है, बहुत ही बढ़िया है। उसके बाद भी क्या रीज़न हो गई कि मैंने इसको दूसरे नंबर पे रख दिया, क्योंकि गाइस ये है भाई रामपुरी कबूतर में मेरे को जो थोड़ा लगा कि नहीं ये पहले प्लेस को डिज़र्व नहीं करता, क्योंकि गाइस सिर्फ मैं आपको ज़्यादा उड़ने वाले कबूतर को देख के रैंक मैंने इन सभी कबूतरों को दिया है। अगर भाई ऑल ओवरऑल परफॉर्मेंस का देखा जाए कि भाई ब्यूटी में भी देखना है, उड़ान के मामले में भी देखना है, तो डेफिनेटली ये कबूतर जो है नंबर वन पोजीशन को डिजर्व करता है। लेकिन गाइस इस वीडियो में मैं सिर्फ और सिर्फ उड़ान के बारे में हमें देखना है, कौन सा कबूतर ज़्यादा उड़ता है हमें वो देखना है। इसीलिए गाइस मैं मतलब इसकी ब्यूटी को कोई ज़्यादा उतना इंपॉर्टेंट नहीं देता क्योंकि हमें सिर्फ उड़ान का देखना है। और गाइस उड़ान में भी ऐसा नहीं कि कबूतर कम है, भाई बहुत ही बढ़िया है ये कबूतर। और गाइस ये जो कबूतर है भाई यूपी से बिलोंग करता है, उत्तर प्रदेश से, काफ़ी बढ़िया कबूतर है। लेकिन क्या रीज़न है कि मैंने इसको सेकंड नंबर पे रखा है, तो गाइस उसका एक ही रीज़न है कि इसका जो वेट है वो थोड़ा सा मुझे ज़्यादा लगा, ज़्यादा नहीं थोड़ा बहुत ज़्यादा है इसका वेट, इसीलिए गाइस ये जो है ज़्यादा देर उड़ने का कैपेसिटी तो रखता है, लेकिन नंबर वन पे गाइस उड़ने के मामले में मेरे हिसाब से भाई रामपुरी कबूतर नहीं आता। और सेकंड नंबर पे रखा है तो भाई कम नहीं है, अनेकों ब्रीड है कबूतरों की, उनमें से सिर्फ पाँच कबूतर को चुना है मैंने कि ये कबूतर मेरे हिसाब से मेरे को जैसा लगता है उस तरीके से गाइस मैंने बताया है आपको इस वीडियो में, ठीक है। तो जितना भी मैंने इसमें आपको जो चीज़ बताया वो सब मेरे ओपिनियन है, ठीक है। सो गाइस ये जो कबूतर है अगर ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात की जाए तो नंबर वन पे आएगा, लेकिन अगर सिर्फ उड़ान की बात की जाए तो गाइस मैं इस कबूतर को नंबर टू पे रखूँगा, ठीक है। और गाइस आपको ये भी चीज़ पता होगा इस समय सबसे ज़्यादा क्रेज किस कबूतर का है, जो लोग पागल हुए रहते हैं, वो है टेडी कबूतर। तो भाई मैं आपको बता दूं टेडी कबूतर भी हमारे इंडिया के जो टॉप बेस्ट कबूतर में से आता है जो रामपुरी कबूतर, इन्हीं कबूतरों से बना, बनाया गया है पाकिस्तान में। और गाइस अलग से नाम दे दिया है टेडी कबूतर। तो भाई टेडी से पहले जो है हमारे रामपुरी कबूतर ही आते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। सो गाइस अब बात करते हैं नंबर वन पोजीशन को कौन डिजर्व करता है, मैंने किसको रखा है नंबर वन पे और मैं उसमें मेरे को क्या ऐसा चीज़ लगा कि मैंने उसको नंबर वन पे रखा है, ठीक है। और गाइस नंबर वन पे मैंने रखने का सबसे बड़ा रीज़न ये है कि इस वीडियो में मैं सिर्फ आपको ये बता रहा हूँ कि सबसे ज़्यादा कौन सा कबूतर उड़ सकता है, ठीक है। सो गाइस नंबर वन पे मैं रखता हूँ सहारनपुरी को। गाइस उसका ये रीज़न है कि भाई इनका जो बदन है काफ़ी ज़्यादा पतला होता है और काफ़ी लाइट वेट के कबूतर होते हैं, पूरे खिंचावदार बदन होता है, तन के खड़े होते हैं, ठीक है। इनमें भाई कोई भी फैट होता ही नहीं, आप देख सकते हो। मतलब अगर जिस बंदे को पता नहीं होगी कि ये कौन सी ब्रीड है तो यह भी शायद वो बोल दे कि भाई ये कबूतर सूखे में है, लेकिन गाइस ये सूखे में नहीं, ये ऐसी ही ब्रीड है, ठीक है। और गाइस ये कबूतर जो है नंबर वन पोजीशन को मेरे हिसाब से डिज़र्व करता है, क्योंकि भाई लाइट वेट होने की वजह से ये काफ़ी ज़्यादा उड़ने का साहस भी रखता है, ठीक है। इसीलिए गाइस यही एक रीज़न है कि इस कबूतर को मैंने नंबर वन पोजीशन दिया है इस वीडियो में। तो आप लोग कमेंट्स करके ज़रूर बताना कि आपको कौन सा कबूतर सबसे ज़्यादा पसंद है और हमने जो रैंक वाइज वो किया है वो आपको पसंद आया कि नहीं। अगर हमसे कुछ गलती हो गई हो तो भाई उसके लिए माफ़ कर देना और आप लोग भी बता देना कि कौन सा कबूतर किस नंबर पे डिज़र्व करता है, क्योंकि गाइस मैंने आपको पहले ही बता दिया है इस वीडियो में मैं सिर्फ और सिर्फ अपने ओपिनियन दे रहा हूँ, ठीक है। सो गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही, लेकिन अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो फिर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब भी कर देना और कमेंट करके बताना कि आपका फेवरेट ब्रीड कौन सी है। तो मिलते हैं फिर से कोई और अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए बाय।